हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब लोग? I hope सभी अच्छे होंगे। तो Poonam Chaudhary vlog में आप सभी का स्वागत है। तो आज है अष्टमी और kanya pujan का दिन है, तो मैं अब नहा के अपना लग गई हूँ खाना बनाने के लिए। तो आज बनाना है हलवा पूरी, काले चने और एक सब्जी भी बनाऊंगी, गोभी की सब्जी बनाऊंगी, साथ में रायता, ये सब चीज़ें बनानी है। तो गोभी तो मैंने बना दी है और अब मैं बना रही हूँ हलवा। तो इसके लिए सूजी भून रही हूँ। तो और एक साइड मैंने हलवा बनाने के लिए पानी रख दिया है। मतलब जितनी सूजी मैं ऐसे हलवा बनाती हूँ, जैसे दो कटोरी सूजी ली है तो चार कटोरी पानी इसमें रख दूँगी और चीनी उतनी रखूँगी जितनी सूजी, क्योंकि थोड़ा मीठा खाना पसंद करते हैं। तो अब मैं ये हलवा बना देती हूँ, सब्जी बन चुकी है। फिर इसके बाद चने भी फ्राई करूँगी। चने को भी मसाले डाल के अच्छे से चटपटे बनाने हैं, और क्योंकि पूजा के लिए तो मैं अलग निकाल दूँगी। तो अब ये मैं पानी गर्म हो गया है चीनी का, तो अभी हलवा, इससे हलवा जल्दी बन जाता है। तो अब ये हलवा बन के मेरा तैयार हो जाएगा। फिर इसके बाद पूजा में लगेंगे। सारा खा सारा खाना बनाने के बाद पूजा में लगूंगी। तो फिर ऊपर से मैंने इसमें एक चम्मच घी और डाल दिया है। जैसे हलवा वो हो जाता है तो ऊपर से एक चम्मच घी और डाल दो तो और अच्छा बनता है। और ये हल हरी इलायची, जिन्हें सफ़ेद इलायची बोलते हैं, वो मैं पीस के रखती हूँ, वो फिर ऊपर से मैं ये डाल देती हूँ खीर में और हलवे में। फिर ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं इसमें, तो मेरा हलवा बनके तैयार हो गया है। ये देखो अब हलवा बन गया है। अब इसके बाद ये चने हैं और गोभी की सब्ज़ी भी बनके तैयार हो गई है। इधर मैंने चने भी फ्राई कर दिए और ये अलग कटोरी भी मैंने पूजा के लिए निकाल दी हैं, क्योंकि जो पूजा में नमक का नहीं पूजा जाएगा इसलिए मैंने अलग निकाल दिए हैं। और वो चने अलग से फ्राई कर दिए थे मैंने, छोक मतलब उनको अलग से छोक लगा दिया था। इधर भव्या ठाकुर जी को नहलाने लग गई थी कि लाओ मम्मी मैं नहला देती हूँ ठाकुर जी को।
सारे खाने की तैयारी हो गई है, गोभी भी बन गई, आलू हलवा, पूरी पूरी और बननी है और पूड़े, जो हमारे यहाँ पूड़े पूजेंगे। अष्टमी आठ पूड़े पूजते हैं, तो आठ मम्मी मेरे बनाएंगे और आठ अपने बनाएंगी। दोनों अपनी आठ पूड़ों का भोग लगाएंगे और दो पूरी का, देसी घी में दो पूरी बनेंगी। तो वो पूड़े तो मम्मी बनाएंगी, तब तक मैं पूजा कर लेती हूँ। सब भगवान जी को तिलक उलक कर देती हूँ और तैयारी करती हूँ पूजा की। फिर उसके बाद सारे बैठ के करते हैं पूजा। फिर कन्या जीवन, कन्या को जिवाएंगे, कन्या ही नहीं। और आज मैंने पहनी है ये साड़ी रेड कलर की।
पूजा के लिए पूड़े मैं मम्मी से ही बनवाती हूँ क्योंकि मम्मी बहुत टेस्टी बनाती हैं, बहुत अच्छे से बनाती हैं, बहुत सॉफ्ट बनते हैं जो मम्मी पूड़े बनाती हैं। तो मम्मी इधर पूजा के लिए पूड़े बना रही हैं और चार पूरी देसी घी में बनाएँगी। ये पूड़े भी देसी घी में बनाए जा रहे हैं। पूड़े थोड़े मम्मी ज़्यादा भी बना रही हैं क्योंकि दक्ष ने बोल दिया था कि आज दादी बहुत सारे पूड़े बनाना, क्योंकि बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है पूड़े मीठे तो इसलिए थोड़े ज़्यादा बना रहे हैं बच्चों के लिए भी। और एक तरफ़ अंगियारी होने रख दी है। और अब मैं इधर खाना लगा रही हूँ और पूड़े इसलिए गिन रही हूँ क्योंकि गिन के ही रखने का एक्स्ट्रा नहीं रखना है। तो इसलिए मैं कहीं काउंट गलती ना हो जाए रखने में, इसलिए इनको मैं गिन के रख रही हूँ। तो इधर मैं पूजा की थाली तैयार कर रही हूँ जब तक मम्मी वो सारे बना के हटती हैं तो फिर सारे बैठ के करते हैं पूजा। अब इधर हम लग गए हैं पूजा करने के लिए। तो अब ये सारा सामान जो है इस अंगियारी पे रखा जाएगा और बस उसके बाद asthmi pujan हो जाएगा और फिर जो हमारा आज का पाठ है वो ये पाठ पढ़ेंगे। नौ दिन के तेरह अध्याय होते हैं इसमें, दिनों के हिसाब से होते हैं कि एक दिन में दो अध्याय भी हो जाते हैं, तीन भी हो जाते हैं। तो तेरह अध्याय हैं इसमें और आठवां दिन है। तो ये बुक आज मतलब कंप्लीट हो जाएगी और उसके बाद दुर्गा चालीसा, विंध्येश्वरी चालीसा और ये पढ़ने के बाद आरती की जाएगी। तो इस इस तरह करके पाठ कंप्लीट हो जाएगा आज और फिर करते हैं kanya pujan की तैयारी।
का वर्णन किया है। वे ही विद्या प्रदान करती हैं। भगवान विष्णु की माया स्वरूपा उन भगवती की कृपा से ही तो ये है।
खाना तैयार हो गया है और कन्या मिलने लिए है तो भाई कैसे हो? और इधर कन्या को हमने खाना भी लगा दिया है टिफिन में उनके। ये पांच ही तैयार करे हैं और पूरी मैं उतार रही हूँ।
आपको दे।
तो तो मुम्मा तेरे से भी ना खा।
चप्पल चप्पल मम्मी साइड में उनके आगे
वो मुम्मा वो वो खा तो ले थोड़ा सा पूरन की क्या नाम है, नाम याद ना तेरा है। खरी दादी को लेने जा रहे हैं हम। <laughs> ऋषिकेश ऋषिकेश गई हुई करी बड़ी दादी के
दादी कहाँ गई हुई?
इधर तो देख ले।
पास।
ताऊ जी को भूल गई क्या? ताई जी को भी?
इधर तो हमें भूल गई। कौन? आप गया और कौन?
इसे तो दे दे जरा सा मुम्मा को। ले इसके मुम्मा दे दिया, खा लेगी तो। बेटा इतना
तुम नहीं खाना?
खा ले।
सा खा ले।
थोड़ा थोड़ा सब्जी तो दे दे।
अच्छा घर जाना।
सिर्फ दो कन्या मिल पाई हैं तो इनसे ही हमने kanya pujan किया है, बाकी की हमें मिली नहीं। अब वैसे भी हमारी कॉलोनी में लड़कियों की कमी हो चुकी है, सब बड़ी हो गई हैं, तो हमने दो कन्याओं से ही kanya pujan किया, बाकी का उनके घर पे पहुंचा दिए। बाकी टिफिन टिफिन सहित हमने बच्चों के लिए हमने टिफिन ही ली थी इस बार, उसमें हलवा चने और उनके पे ऐसे के, केले रख के उनको हमने घर पे पहुंचा दिया।
इस तरह हमने asthmi pujan और kanya pujan kiya। फिर उसके बाद शाम को हम निकल गए थे घूम, घूमने के लिए। बच्चे बोल रहे थे, पापा काफ़ी दिन से हम घूमने नहीं गए हैं, आउटिंग करा दो कुछ। तो और कहाँ जाते, दूर जाने में का टाइम नहीं था, क्योंकि अब भाई साफ़ सफाई भी करनी है कि जो एक दो दिन हुए हैं, क्योंकि दशहरा भी पूजन है। तो फिर हम निकल गए थे चिल्ला रोड की साइड कि चलो पास में है, चिल्ला घूम के आ जाते हैं और थोड़ा अच्छा भी लगता है उधर काफ़ी। तो फिर हम निकल गए थे चिल्ला घूमने के लिए। तो शाम के समय बोर हो रहे थे तो फिर और क्या। तो ये देखो चिल्ला रोड पे तो वैसे ही बहुत अच्छा लगता है, इतनी चारों तरफ पेड़, हरियाली। और ये हम आ गए थे जहाँ से चंडी देवी की पैदल यात्रा शुरू होती है, ये वो जगह है साइड में। और इधर ये सिद्धपीठ काली का मंदिर भी है, ये सिद्धपीठ काली का मंदिर है जो चंडी देवी मंदिर के पास पड़ता है। तो फिर ये इसी रोड पे पड़ता है, चिल्ला रोड पे। तो फिर हम निकल गए हैं घूमने के लिए। तो आज हमारी बहुत अच्छी आउटिंग हुई है, बहुत अच्छा लगा। काफ़ी दिनों बाद के लिए हम आउटिंग पे निकले थे। मार्केट तो जाते ही रहते हैं, मार्केट में तो पर इतनी भीड़ भड़ाका रहती है, पर ये शांति माहौल में और हमने इतनी तेज़ साउंड में म्यूज़िक बजाया हुआ था। हमें म्यूज़िक बजाना बहुत ज़्यादा पसंद है। फिर हम रुक गए थे चिल्ला डैम के पास ही मैगी स्टॉल पे, हमने खाई वहाँ मैगी। और हम गाड़ी में इसलिए बैठे रहे क्योंकि वहाँ थे बहुत सारे बंदर, फिर वो हमारी मैगी खा जाते, तो हमने मैगी खाई और थोड़ा और आगे तक घूमे और फिर हम वापस घर के लिए चल दिए। तो हम एक दो घंटा ऐसे घूम के फिर आ गए वापस और हमने मैगी भी गाड़ी में रखी खाई। तो फ्रेंड्स, आपको मेरे ब्लॉग कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट करके बताइए। और इस मैगी के साथ करते हैं अपने ब्लॉग की का एंड। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी।